सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel D R X Rajesh health pharma को, बेल आइकन दबाएँ लेटेस्ट नोटिफिकेशन पहले पाने।
वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका। फंगल इन्फेक्शन से आप सभी भली भांति परिचित हैं। इस बीमारी में मरीज की स्किन पर खुजली होना, रेडनेस, स्वेलिंग होना तथा बर्निंग होना जैसी स्थिति सामान्य देखी गई है। यह फंगल इन्फेक्शन बॉडी के किसी भी पार्ट में हो सकता है, परंतु ज़्यादातर जिन अंगों में फंगल इन्फेक्शन को देखा गया है वो है अंडर आर्म, नाक के सराउंड, स्कल्प, सर पे, जननांग के आसपास, इनर थाई में, नेल पर, पाँव, कमर और जहाँ पे भी स्किन फोल्ड है वहाँ पे फंगल इन्फेक्शन ज़्यादातर होते हैं। इस फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए कई प्रकार की टैबलेट्स, क्रीम्स, लोशंस अवेलेबल हैं। तो इस वीडियो में हम सबसे ज़्यादा प्रयोग में लिए जाने वाले फंगल इन्फेक्शन में क्रीम्स और लोशंस के बारे में जानेंगे, जो कि डॉक्टर द्वारा और ओटीसी प्रोडक्ट में इनका यूज़ किया जाता है। तो वह क्रीम्स और लोशंस कौन से हैं या वो हम इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें, जिससे कि संपूर्ण जानकारी आपको इनके बारे में मिल सके। मैं हूं राजेश प्रजापति, आप देख रहे हैं D R X Rajesh health pharma. Most commonly use में ली जाने वाली जो antifungal creams हैं जिसके बारे में हम जानेंगे वो सबसे पहली क्रीम है क्लोट्रिमाजोल क्रीम, जिसकी सबसे पॉपुलर ब्रांड कैंडिड क्रीम है। यह 30 ग्राम की पैकिंग तथा 50 ग्राम की पैकिंग में अवेलेबल है। और इस क्रीम को लगाने के बाद मरीज को जो इसकी क्योर रेट मिलती है, जो ठीक करने की परसेंटेज है, वो 60 से लगाकर 100 इसकी क्योर रेट होती है। और इस क्रीम को सामान्यतः दिन में दो बार लगाया जाता है और जो इसका ड्यूरेशन होता है वो दो हफ्ते से लगाकर चार हफ्ते तक होता है। इतने में आपका फंगल इन्फेक्शन ठीक हो जाता है। जो दूसरी क्रीम है वो है मिकोनाजोल क्रीम। इसका पूरा नाम मिकोनाजोल नाइट्रेट क्रीम है। जब भी आप इसकी कोई ब्रांड खरीदते हैं तो उस पर आपको ये नाम लिखा हुआ मिलता है। इस क्रीम की अगर क्योर रेट की बात करें तो इसकी क्योर रेट जो क्लोट्रिमाजोल क्रीम है उससे काफ़ी ज़्यादा है। इसकी क्योर रेट 90% होती है। इस कारण से क्लोट्रिमाजोल से इसका रिज़ल्ट बेहतर देखा गया है और प्रयोग भी ज़्यादा लिया जाता है। तीसरी नंबर की क्रीम है इकोनाजोल क्रीम। यह क्रीम भी क्लोट्रिमाजोल के सिमिलर ही असर करती है। अगली जो क्रीम है उसका नाम है कीटोकोनाजोल क्रीम। इसे शॉर्ट में हम के टी जेड क्रीम कहते हैं। और ये broad spectrum antifungal cream है। पॉपुलर ब्रांड इसका के जेड है। और ये जो चारों क्रीम है, क्लोट्रिमाजोल, इकोनाजोल, मिकोनाजोल, कीटोकोनाजोल, ये सभी क्रीम antifungal की तरह कार्य करती है। जो फंगल इन्फेक्शन है जैसे रिंग वॉर्म होना, स्किन फोल्ड पे किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाना, जननांग के आसपास कोई इन्फेक्शन हो जाना, इनर थाई में इन्फेक्शन हो जाना, अंदर की तरफ जो थाई का इन्फेक्शन होता है उसमें ज़्यादातर प्रयोग में लिया जाता है। और इन चारों क्रीम में जो सबसे अच्छा रिजल्ट देखा गया है वो है कीटोकोनाजोल क्रीम का। इसके बाद मिकोनाजोल क्रीम है। अगली क्रीम है लुलिकोनाजोल क्रीम, जो कि इन चारों क्रीम के ग्रुप की ही है, जो कि एजोल क्लास की दवा है। परंतु इन सभी में सबसे ज़्यादा हाल ही में लुलिकोनाजोल क्रीम का प्रयोग लिया जा रहा है। और इस लुलिकोनाजोल क्रीम को आप जिस नाम से जानते हैं, जो इसका पॉपुलर ब्रांड है, वो है लुलीफेन, वो है लुलीफेन क्रीम। इस क्रीम का प्रयोग सभी प्रकार के फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए प्रयोग में लिया जाता है। लेकिन जो मुख्य रूप से इसका प्रयोग है, टीनिया पीडिया नाम की बीमारी है, जो कि पाँव में फंगल इन्फेक्शन होता है, उसमें लिया जाता है। इस बीमारी में जब इसका प्रयोग लिया जाता है तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखा गया है। छः नंबर छः नंबर की जो क्रीम है वो है एमरोलफेन क्रीम, यह है मोरफ्लाइन antifungal ड्रग्स है, जो कि बिल्कुल नया antifungal दवा है। और जो इसकी पॉपुलर ब्रांड है वो फंजी क्रॉस क्रीम है, जो सन फार्मा द्वारा बनाई जाती है। इसका प्रयोग स्किन के जो फंगल इन्फेक्शन है उसमें तो लिया ही जाता है, लेकिन इसका जो मुख्य प्रयोग है वो नेल फंगल इन्फेक्शन में लिया जाता है। आपके हाथ के नाखून, पैर के नाखून में इन्फेक्शन हो जाए तो इस क्रीम का प्रयोग लिया जाता है और काफ़ी अच्छा रिजल्ट इस क्रीम से मिलता है। तो ये कुछ ज़्यादा प्रयोग में लाई जाने वाली antifungal क्रीम्स थी जिनके बारे में हमने सामान्य जानकारी यहाँ पे ली है। तो ये पूरी जानकारी मैंने बताई है एंटी फंगल्स क्रीम के बारे में, जिनका प्रयोग बहुत ही ज़्यादा लिया जाता है। तो वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। So thanks for watching this video.